नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे चैनल keshav electric पे। देखिए दोस्तों, ये Crompton कंपनी का model number mini master two motor है, हाफ एचपी का है इसका पावर। और ये जो है दोस्तों फेज वन पे काम करते हैं, 220 वोल्ट इसको चाहिए। कैपेसिटर वैल्यू 10 एम एफ टी है, स्पीड सत्ताईस सौ अस्सी आर पी एम। और इसको देखिए वाइंडिंग करने के लिए मैं इसको कटिंग कर चुका हूँ। कटिंग का वीडियो आपने नहीं देखा है, अगर देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं इसके लास्ट एंड स्क्रीन पे लगा दूंगा। और इससे पहले देखिए दोस्तों, इसका कुछ इन्फॉर्मेशन जैसे कि स्टैम्पिंग साइज, उसके बारे में जान लेते हैं। तो स्टैम्पिंग साइज जो है दोस्तों देखिए पाँच सेंटीमीटर है और पाँच सेंटीमीटर इसका स्टैम्पिंग साइज है। और इसका डाटा जो है दोस्तों वो भी मैं दिखा देता हूँ। कॉइल बना लिया हूँ मैं, लेकिन पहले आप लोगों को ये डाटा मैं दिखा देता हूँ। तो यही मेरा कॉइल है, इंस्टॉल इसमें करेंगे, लेकिन आप लोग डाटा इसका एक बार देख लें। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। देखिए ये जितना नंबर प्लेट पे जो रहता है इन्फॉर्मेशन वो सब मैंने लिख लिया है। और रनिंग कॉइल का जो डाटा है ये काटने के बाद निकलता है दोस्तों। एक से आठ में सतहत्तर टर्न, एक से दस में उनासी टर्न, एक से बारह में अस्सी टर्न, एस डब्ल्यू जी पच्चीस, एक से आठ में पंचानवे, एक से दस में एक सौ, एक से बारह में एक सौ पाँच, एस डब्ल्यू जी रहेगा सत्ताईस। ये हो जाएगा स्टार्टिंग कॉइल का। देखिए दोस्तों इसका आप स्क्रीनशॉट बना लें और डाटा आपको दिखने और लिखने और बनाने में आसान रहेगी। आप मिनी मास्टर मॉडल जो आएगा इस मोटर में आप डाल सकते हैं। ये ओरिजिनल डाटा है। देखिए मिनी मास्टर प्लस टू का डाटा अलग होता है दोस्तों और मिनी मास्टर टू का डाटा अलग है दोस्तों। तो इस बात से भूल ना करें, काहे कि दोनों में दो डाटा लगता है दोस्तों। तो ये देखिए अब इसको जो वाइंडिंग करना है तो लूप साइड जो है मेरा बाएं तरफ है और ऊपर की तरफ है, इसीलिए मैं मोटर को करवट करके वाइंडिंग करूंगा। और इसमें जो है कॉइल पिच जो मैंने बताया था दोस्तों एक से आठ, तो इसीलिए एक सिरा इसमें लेंगे, एक कॉइल, और इसका जो फर्स्ट सिरा है इनर वायर उसको अपने तरफ रहेंगे रखेंगे और आउट सिरा को आगे की तरफ रखेंगे, ठीक है। तो ये देखिए मैं किसी भी एक स्लॉट में वायर डालना स्टार्ट कर दूंगा। तो देखिए इस पर पेपर लगा दे रहे हैं फर्स्ट कॉइल पे। देखिए दोस्तों, फर्स्ट कॉइल हमने डाल दिया है एक सिरा, और दूसरा का सिरा जो है दोस्तों बीच में छः स्लॉट खाली छोड़ना है, यानी कि सातवां में डालना है। और जिस स्लॉट से हमने डाला है वहाँ से वहाँ और लास्ट तक गिनेंगे तो आठ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बीच में छः खाली रहेगा और दो स्लॉट में ये रहेगा, तो छः और दो आठ। तो इसीलिए इस पिच को हम लोग कहते हैं एक से आठ कॉइल पिच हो गया इसका दोस्तों। ठीक है, जैसे कि बीच में खाली स्लॉट छः है। और इसी प्रकार से देखिए दोस्तों, अब इस कॉइल को हम डाल रहे हैं। अब इसको लगा करके कंप्लीट करके दूसरा कॉइल को जो है दोस्तों लगाएंगे। लेकिन उससे पहले देखिए इसमें क्या-क्या करना होता है दोस्तों। इस पेपर तो लगा दिए हैं, अब इसको दोस्तों देखिए शेप देना होता है, क्योंकि अभी से नहीं शेप देंगे तो दोस्तों ये नहीं बाद में जाकर कॉइल आपका गड़बड़ हो जाएगा। तो देखिए इस प्रकार से इसको शेप देना है दोनों तरफ से पकड़ के कॉइल को, ताकि ये बांधते टाइम और कॉइल दूसरा स्टार्टिंग कॉइल लगाते टाइम दिक्कत ना करे। तो इस फिर से ये दूसरा कॉइल लेंगे और देखिए इसका जो ये सिरा है ये इस तरफ आना चाहिए, ना कि ऐसे मुड़ना नहीं चाहिए। ठीक है दोस्तों, और ये लास्ट वाला जैसे कि इनर व आउटर वायर है वो जिस तरफ से निकला था आगे तरफ से उसी तरफ से निकलना चाहिए। तो चलिए दूसरा कॉइल भी इसमें इंस्टॉलेशन हो रहा है। और आप मेरे चैनल पे देखिए दोस्तों, motor, mixture, grinder, cutter, speaker, ये सब चीज़ का रिपेयरिंग का वीडियो आप देख सकते हैं। एलटी हो गया। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखिए दोस्तों, तो दूसरा कॉइल ये जो है सो इंस्टॉल हो रहा है। और ये तीन तीन का सेट था दोस्तों, तो तीन तीन का सेट का यानी कि तीन रनिंग का कॉइल है और तीन स्टार्टिंग का कॉइल है, यानी कि तीन तीन और तीन तीन गो दो। ठीक है दोस्तों, तो अब इसको देखिए इस कॉइल को भी इसमें लगा देना है, जैसे सब फर्स्ट सेकंड लगाए हैं उसी प्रकार से इसको भी लगा देना है। अब ये देखिए दोस्तों, इसको लगा लेने के बाद जब ये दूसरा कॉइल हम इंस्टॉल करेंगे, रनिंग कॉइल का दूसरा सेट, तो उसमें जो है सो एक बात की जानकारी जो है दोस्तों आप देख लीजिए, इसके बाद मैं बता दूंगा, वीडियो छोड़ के नहीं जाइए, पूरा वीडियो देखिए, इसके बाद समझ में आ जाएगा। और आप किसी भी मोटर को वाइंडिंग कर सकते हैं सिंगल फेज को। तो अब इसको भी लगा देते हैं, इस पर भी पेपर लगा करके आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से ये वाइंडिंग हुआ है दोस्तों। ठीक है, और इसको भी सेव कर देते हैं इस प्रकार।
चलो देखिए ये हो गया मेरा दोस्तों। अब देखिए इसमें जो है दोस्तों दूसरा कॉइल डालना से पहले इसको थोड़ा सेफ उफ कर देंगे। और देखिए मेरा कितना अच्छा सा हुआ है। इस प्रकार से आप लोग भी सेव करते जाइए तो बहुत ही अच्छी रहेगी। तो ये देखिए अब दूसरा कॉइल जो है दोस्तों इधर से भी दो छोड़ देंगे, तीसरा में डालेंगे और इधर से भी दो छोड़ देंगे, तीसरा में डालेंगे। और जब ऑटोमेटिक बीच में छः स्लॉट छूट जाएगा, ऐसे ही करना है दोस्तों। तो चलिए अब इसको मैं डाल के दिखाता हूँ, डाल लिया हूँ। और स्टार्टिंग कॉइल जो है दोस्तों, स्टार्टिंग कॉइल को भी उसी प्रकार से डालना है, इसमें नापी लेकर के, जैसे कि तो इसका भी कॉइल पिच सेम है और सेम इसमें डलेगा। तो चलिए मैं उसको भी डाल करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो देखिए मैंने वो कॉइल भी डाल के इंस्टॉलेशन कर दिया है। अब इसका जो है दोस्तों कनेक्शन करना है और वार्निश बाँध करके वार्निश करके सुखा देना है और फिट कर देना है। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल पर यदि नए आए थे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसमें दिया गया जानकारी आपको कैसा लगा है। धन्यवाद दोस्तों।